अगर आपने आजी प्लान बनाया कि मुझे इंडिया से बाहर घूमने जाना है तो सब से पहले सवाल आता है कि आपके पास्पोर्ट हे या नहीं अगर नहीं है तो आप उसके लिए apply करते हैं और अगर है तो आपको लगेगा कि विजा के लिए apply करना पड़ेगा जिसमें पता नहीं कितना समय लगेगा और इन सब परेशानी से आप अपना plan ही cancel कर देते हैं है ना लेकिन ऐसा नहीं है कुछ-कुछ देश ऐसे है तो आजम 10 ऐसे देश के बारे में बात करेंगे जहां पर आप विजा के बीना ही जा सकते हैं अलाकि आपको इस बात पर ध्यान देना है कि आपके पास कोई भी सरकारी कार्ड होना चाहिए और साथ ही उस देश का पैसा भी बैसे तो दुनिया में कुल 20 देश ऐसे है जहां पर बीना विजा के जा सकते हैं तो उन में से 10 देश के बारे में हम डिटेल्स में बात करेंगे और वीडियो के आखिर में बाकी के देशों का नाम भी बताएंगे तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए अगर आपको इस तरह के अजीबो गरिब वीडियो देखना पसंद है तो हमारे इस सेनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकोन को दबाना बिल्कूल ना भूले तो कि तभी आपको हमारा नया वीडियो मिल पाएगा सबसे पहले इंडोनेसिया जो हजारो ज्वाला मुखियद वीपों से बना एक दक्षिन पूर्व एसिया देश है जिसे अलग अलग भाचाय बोलने वाले सेकडों जाती है समोहों का घर भी कहा जाता है यहाँ पर हर साल लाखो भारतिय परियाटक के रूप में जाते हैं यह देश भारत से काफी नजदिक है और आप कम खर्चे में एक अच्छी जगा घूम सकते हैं क्योंकि भारत का एक रूपिया वराबर इंडोनेस्य के लगबग 200 रूपिय होते हैं यहाँ पर घूमने के लिए समद्र तर्ट, ज्वाला मुखी, कॉमोडो ड्रेगन और इनके जंगल आथी, बाग और आरंग गुटन जो बंदर की एक प्रजाती है उनके आश्री के भी काफी ज़्यादा है भारत ये लोगों का ये देश खास स्वागत करता है क्योंकि आप यहाँ पर बीना विजा के 30 दिनों तक रहे सकते हैं और इसके गिंती तब से शुरू होती है जिस दिन आप एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं दूसरा हाइटी देश शाइद ऐसे बहुत कम लोग होंगे जिन्होंने हाइटी के बारे में सुना होगा जो एक केरेबियन देश है इस इमेज में देखिए यहाँ पर है हाइटी जो डॉमेनिकल रिपबलेक के पास थी थे यहाँ एक दिप जैसा है जिसके चार और पानी ह हो रहा है पर आपको जानकर आश्यरिय होगा कि यहाँ एसिया देश ना होने के बावजुद भी यहाँ पर भारतियों को विजा की आवशकता नहीं है बस एयरपोर्ट पर पहुंचना के बाद आपको सिर्फ पासपोर्ट देना है और दस डॉलर का फीज बरना है उसके बा वर्षावन और चट्टानों नाच गाना उंच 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 पहाड यहाँ सब पसंद है तो जमाइका आपके लिए बिल्कुल सही जगा है आईटी की तरह जमाइका भी एक केरेबियन देश है और यहाँ का संगित दुनिया भर में काफी मशूर है सबसे अच्छी बात यहा पर भारतिय परियाटक बीना विजा के आसानी से घूम सकते है दर असल भारतियों को 30 दिन तक जमाइका में रहने और घूमने के लिए विजा नहीं सही है मगर आपको पासपोर्ट की जरूरत पड़ेगी और एयरपोर्ट पर वहां आपके पासपोर्ट पर वहां का ओफिस नहीं है उसके बाद भूटान जो आप जानते हैं कि भारत का पड़ोसी देश है और यह एक तरप से सिक्किम से जुड़ा हुआ है भूटान हिमलाई के पूर्वी किनारे पर एक बहुत सामरज्य अपने मठों कीले और नाटिया परिद रिष्च के लिए जाना जाता है यह लगबग 7326 मीटर है तो यहां पर भी आपको विजा की कोई जरूरत नहीं है और आरहम से भूटान में गूम सकते हैं लेकिन सबसे पहले आप यहां जान ले कि भूटान जाने के लिए आपको क्या क्या चाहिए आपको अपने साथ पास्पोर्ट एक आइडिंटिटी रहो सकता है जैसे कि वोटर आइडि आधार काड़ हो सकता है लेकिन आप भूटान में भारत के 500 और 2000 वाले नोट नहीं चला सकते हैं इसलिए आपको भूटान में भूटान के मुद्रा में पैसे खर्श करने पड़ेंगे भूटान हिमाले के पूर्वी हिस्सों के लिए अ करने के लिए दुनिया भर में काफी मशूर है इसके साथ ही अगर आप पशुपक्सी के प्रेमी हैं तो यहां आपको जरूर जाना चाहिए इस देश में भारतियों को बीना विजा के जाने की अनुमती है वो भी लगबग 90 दिनों के लिए बस आपके पांस पासपोर्ट हो इसके साथ ही आपके आपस वापस आने की टिकेट भी होनी सही है तब ही आप इस देश में बीना विजा के दाखिल हो सकते हैं खास बात यह है कि यह नियम सिर्फ परियाटकों के लिए नहीं बलकि काम के सिलसिले से जाने वाले लोगों पर भी लागू होता है उसके बाद इकवाडोर जो दक्षण अमेरिका का एक चोटा सा देश है और गाला पागोस दीप के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है यहां तक कि आमेजन जंगल का एक हिस्सा इस देश के अंदर भी आता है अब जब बात आमेजन जंगल के हो रही है तो आपको पता चल गया हो सकता है भारत ये लोगों के लिए खुशी के बात यह है कि बीना विजा के आप एकवाडोर में नबबे दिनों तक रहे सकते हैं आपको सिर्फ अपना पासपोर्ट लेकर जाना है लेकिन ध्यान रखे कि आपका पासपोर्ट के वेलेडिट चेव महेने से ज्यादा होनी चा इस जगह का नजरा बहुती खुबसरत है जो अपने आप में एक अलग ही दुनिया है यहां पर परियाटक आते जाते रहते हैं और यहां बहुती क्लीन देश है भारत के लोगों के लिए यहां पर बीना विजा की अनुमती है लगबग 30 दिनों के लिए और बाकी देशों क कि दरा यहां पर भी सरकार का नियम है कि आपके पास्पोर्ट होना चाहिए जिसके वैलेडिट चेह मेहने से ज्यादा होनी चाहिए उसके बाद सर्विया जो येरोप पेनेंचुला मस्थित एक चोटा सा देश है जहां पर भारतियों को विजा की आवश्यक्ता नहीं है ये देश में आप रोमन आर्किटेक्चर और तूर्क आर्किटेक्चर देख सकते हैं यहां एक एतिहसिक जगा है और आपको यहां पर बहुत चारे पूराने मॉन्यूमेंट्स भी दिखेंगे साथ ही राष्टी ये रंगमंस में ओपेरा और बेले का घर है येरोप में शायद सर्विया ही एक ऐसा देश है जिसमें भारतियों को विजा की ज़रूरत नहीं है आप जहां पर बीना विजा के आराम से 30 दिन तक रहे सकते हैं उसके बाद नेपाल जो भारत के पड़ोसी देशों में से एक है जो हिमाले की पहाड यह से घिरा हुआ है इस देश में भारतियों के लिए आने जाने में कोई दिक्कत नहीं है नेपाल एक ऐसा देश है जहां पर भारतिया बीना विजा के के वल घूमी नहीं बलकि काम भी कर सकते हैं यहाँ पर आप भी जा सकते हैं बस आपके पांस ID प्रूफ होना चाहिए जैसे कि आधार कार्ड, Water ID कार्ड, इत्यादी भारत और नेपाल के सबंध अच्छे होने के कारण यहाँ संभव हुआ है लेकिन आज इसमें कुछ दरारे पैदा हुई है व्यापार को लेकर साल 1950 में इंडो नेपाल के friendship के चलते, दोनों देशों में आज तक शांती कायम है और यहाँ देश एक दुसरे के परम मित्र है इसलिए भारती आराम से नेपाल जा सकते है और उन्हें विजा की भी ज़रूरत नहीं है यहाँ पशुपतिनात मंदीर और सुन्दर वादिया है जिसे देखने के लिए हर साल भारती जाते है नेपाले पैसा की तुलना में भारती रूपे की किम्मत भी ज्यादा है तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा खर्चा भी कम आएगा उसके बाद आखरी मौरिश्यस मौरिश्यस को एशिया के सभी देशों में सबसे सुन्दर देश माना जाता है यहाँ पर हर साल लाखो परियाटक आते है और यहाँ पर आप सुन्दर वाटर फॉल्स यहाँ का प्राक्रिटिक सौन्दरिया और यहाँ के समदर के नीले पानी का मज़ा ले सकते है साथ ही अगर आपको ओटर स्पोर्ट पसंद है तो मौरिश्यस आपके लिए बिल्कुल सही जगा है और बोलिवुड की कही फिल्मों के गानों के शूटिंग भी यहाँ पर कहीं बार हो चुके है इतना खुबसरुत देश है और इस खुबसरुत देश में जाने के लिए भारत ये लोगों को वीजा की आवाश्यक्ता नहीं है मोरिशेस और भारत के अच्चे सब्मन्ध होने के करण आप मोरिशेस में सिर्फ पासपोर्ट से ही जा सकते है मोरिशेस जाने के लिए एरपोर्ट पर आपको 60 दिन के अनुमती दी जाएगी इसके सिर्फ एक ही शर्थ है कि आपके मस वापस आने के लिए रिटन टिकिट होना चाहिए सिर्फ घुमने के लिए नहीं बलकि बिजनेस करने के लिए भी आप साथ दिनों तक मौरिश्यस में जा सकते हैं इसके अलावा भी कुछ देश हैं जहां पर आप बिना वीजा के जा सकते हैं जिसके नाम शायदी कभी आपने सुने होंगे जिसमें तूर्क एंड केकोस आइलेंड, फेरो मेसेडोनिया, स्वालबार्ड, मुंटे सेराट, वानु अतू, सेंट विंचेट एंड ग्रेंडिनेज, सेंट किट्स एंड नेविस, ग्रेनेडा, फीजी, एल साल्वाडोर और डॉमिनिका जैसे देश शामिल हैं इसके अलावा, 35-37 देश ऐसे हैं दुनिया में, जिन देशों में आप बीना विजा के जा सकते हैं, लेकिन सिर्फ उतरने तक ही, जैसे आप वहाँ पर उतरेंगे, आपको वहाँ के विजा लेने पड़ेंगे, और उसके बाद आप अपना काम निप्टा सकते हैं अगर विडियो अच्छा लगा, तो लाइक करना बिल्कुल ना भूले, अगर आप लाइक करेंगे, तो हमारा मनोबल बढ़ेगा, और अपना दोस्तों के साथ, फेस्बुक और वाटसब पर शेयर करना बिल्कुल ना भूले, धन्यवाद, जाए हिंद, वंदे मात्रम